तो आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है ELECTRICAL CLUB में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IMRE के पांच मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, जो कि काफ़ी बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और इस बार भी मोस्ट चांसेस हैं कि आप लोग के एग्जाम में इसमें तीन से चार क्वेश्चन आ जाएं। तो आप लोग इन्हीं पांच क्वेश्चन को पढ़ के हो सकता है कि आप लोग पासिंग मार्क्स ले आएँ। तो कौन कौन से पांच क्वेश्चन आप लोगों को करके बताएंगे विद सॉल्विंग। आप लोग बहुत ही आसानी से क्वेश्चन को कर लेंगे। पाँच पाँच नंबर में आप लोग के क्वेश्चन काफ़ी बार पूछे जाते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं यहाँ पर, सिरोपरी लाइन के भू संपर्कन को सम-, समझाइए। यहाँ पर बोला गया है कि जो ओवरहेड लाइंस जाती हैं उनकी अर्थिंग किस प्रकार की जाती है उसको समझाना है। पाँच नंबर में आप लोगों का पूछा जाएगा। तो दोस्तों इन सभी क्वेश्चन के आंसर आप लोग को मैं बताने वाला हूं इसी वीडियो में। आप लोग किस प्रकार से क्वेश्चन के आंसर को लिखेंगे वो तरीका भी आप लोगों को बताऊंगा और पाँच में से चार साढ़े चार मार्क्स आप कैसे प्राप्त करेंगे वो सब आप लोग को देखने को मिलेगा इस वीडियो में। सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं, पोल माउंटेड सब स्टेशन को चित्र सहित समझाइए। थर्ड क्वेश्चन यहाँ पर बस बार क्या होते हैं, इसके टाइप्स क्या होते हैं। इसके बाद फोर्थ नंबर क्वेश्चन है जंपर वायर क्या है। और फिफ्थ नंबर जो क्वेश्चन है वो है तड़ित निरोधक क्या है, यानी कि लाइटनिंग अरेस्टर। ये पांच क्वेश्चन आप लोग को करके बताऊंगा। तो चलिए वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिए। और अभी आप लोगों को U double E E D D second के भी आप लोग को वीडियो देखने को मिलेंगे। तो जब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। और आप लोग को नोट्स और pdf जो है IMRE की और U double E E D D second की, ये सारे कुछ आप लोग को टेलीग्राम चैनल पर देखने को मिल जाएगा। चलिए दोस्तों देख लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन ये जो यहाँ पर आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं ये बुक में काफ़ी बड़ा दिया हुआ है, लेकिन आप लोग को सिर्फ इतना ही लिखना है, लेकिन आप लोग को तरीका थोड़ा सा बदलना पड़ेगा। सबसे पहले आप लोग को मोटे से हेडिंग डालना है कि सिरों पर लाइन में लाइन का भूसंपर्क। मेन इसमें क्वेश्चन पूछा गया है अर्थिंग। अर्थिंग क्या होती है आप लोग को पता ही होगा। जब किसी भी वायर में एक्स्ट्रा चार्ज एक्स्ट्रा वोल्टेज आ जाता है तो उसे ज़मीन में अर्थ करने के लिए हम लोग अर्थिंग करते हैं। तो उसके आगे आप लोग बार बार सिरोपरी लाइन यानी कि ओवरहेड लाइन का इस्तेमाल करते रहना है। आप लोग को पाँच से छः लाइन लिखना है, आप लोग को एक पेज कंप्लीट करना है और दूसरे पेज में आप लोग को पाँच से छः पॉइंट वाइज लिखना है। एक पॉइंट या का खा गा करके जिससे भी आप लोग को सुटेबल लगे आप लोग पॉइंट लिखिएगा। पॉइंट में आप लोग को क्या लिखना है और वो पाँच छः लाइन क्या लिखना है, दोनों आप लोग को सबसे पहले बताते हैं। दोस्तों कभी भी एग्जामिनर जो भी पढ़ा लिखा एग्जामिनर होता है वो आप लोग को एग्ज़ाम की डेफिनेशन कभी नहीं मांगता है, कभी वो उसको पढ़ने का मन ही नहीं करता है। तो जो लड़का समझ के लिखता है केवल उसी को वो पसंद आता है, उस पर ही ज़्यादा मार्क्स देता है। तो सबसे पहले आप लोग लिखेंगे कि ओवरहेड लाइन में एक्स्ट्रा वोल्टेज आ जाने के कारण हम लोग अर्थिंग करते हैं। एक्स्ट्रा वोल्टेज यदि आ जाता है तो हमारे जो वायर होता है वायर में स्टेबिलिटी का यदि गुण है तो उसमें ज़्यादा है तो एक्स्ट्रा वोल्टेज के कारण वो सैग आ जाएगा, और यदि स्टेबिलिटी यानी फ्लेक्सिबिलिटी का गुण कम है तो भंगुर होकर टूट जाएगा। इसलिए एक्स्ट्रा वोल्टेज को नियंत्रण में रखने के लिए हम लोग अर्थिंग का प्रयोग करते हैं, जिससे हमारी overhead trans overhead line transmission या डिस्ट्रीब्यूशन आप लोग लिख सकते हैं, तो उसको बचाव हेतु हम लोग अर्थिंग करते हैं। और ये बहुत ही उपयोगी है और ये काफ़ी समय से चली आ रही है। और इसमें एक किलोमीटर में तीन बार अर्थिंग करनी पड़ती है, तीन तीन सौ मीटर की रेंज में। और हर में एक पोल लगाते हैं, पोल में आप लोग को स्टे इंसुलेटर का प्रयोग करते हैं। आप लोग पूरी डिफिनीशन पढ़ लीजिएगा, आप लोग को मोटा मोटा यही समझ में आएगा। आप लोग ये चार से पाँच लाइन लिख के अपना पेज जो है एक पेज फुल करना है। इसके बाद सेकंड पेज में आप लोग को चार से पाँच पॉइंट लिखना है कि अर्थिंग जो है, अर्थिंग हम लोग लीकेज करंट से बचाने हेतु करते हैं। मान लीजिए किसी वायर में लीकेज हो गया कहीं से, जैसे कि पानी के पाइप लीकेज हो जाते हैं, तो उसी प्रकार से हमारा करंट भी लीकेज होता है या फिर एडी करंट, इनसे बचाव हेतु हम लोग अर्थिंग करते हैं। फर्स्ट पॉइंट सिरोपरी लाइन में आप लोग ये वर्ड आप लोग आगे रखते जाइए एक बार बार। सेकंड आप लोग लिख सकते हैं कि यदि हम यदि आकाशीय बिजली गिरती है आप वायर में तो उससे अर्थिंग आप लोग के सिरोपर लाइन को बचा लेगी, क्योंकि आप लोग को सबसे ऊपर जो वायर जाता है पतला सा ट्रांसमिशन या डिस्ट्रीब्यूशन में, वो अर्थिंग वायर ही होता है, तो फेज वायर में आकाशीय बिजली गिरने नहीं देता है। तो सेकंड पॉइंट आप ये लिख सकते हैं। थर्ड में आप ये लिख सकते हैं कि एक्स्ट्रा सर्ज के कारण हम लोग अर्थिंग का प्रयोग करते हैं, जिससे ट्रांसमिशन लाइन हमारी ओवरहेड लाइन बचाव में रहती है। इसके बाद फिफ्थ में आप लोग कुछ भी लिख सकते हैं, एक पॉइंट अपने मन से आप लोग लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप लोग का दो पेज जो है कंप्लीट हो जाएंगे, जिसमें से आप लोगों को चार से साढ़े चार मार्क्स आसानी से मिल जाएंगे। पूरे पाँच मार्क्स कभी नहीं देते हैं, राइटिंग के काट लेते हैं। सेकंड क्वेश्चन यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ये पोल माउंटेड सब स्टेशन का सचित्र वर्णन करना है आप लोगों को। तो ये किस प्रकार करेंगे आप लोग, तो आप लोग यहाँ नीचे देख पा रहे हैं, यहाँ पर एडवांटेज और डिसएडवांटेज दिए गए हैं। ये आप लोग पॉइंट जरूर नोट करिएगा, लिख के आइएगा। इसके बाद आ जाते हैं बात डेफिनेशन की और डायग्राम की। तो डायग्राम आप लोग, ये IMRE है, तो आप लोग इसमें डायग्राम कैसे बनाएंगे वो बता देते हैं। यदि यहाँ पर ई डी डी सेकेंड होता तो आप लोग को सचित्र वर्णन करना पड़ता है, बाकायदा मिनी ड्राफ्टर से आप लोग को कायदे का बनाना पड़ता है, लेकिन यहाँ पर आप लोग को नहीं बनाना है। मान लीजिए आपने दोनों डायग्राम बनाए, बगल में आप लोग को सिंगल लाइन डायग्राम दिख रहा है, ये भी आपने बनाया और ये भी, तो इसमें काफ़ी टाइम आप लोग का टूट जाएगा, आप लोग का दो से तीन क्वेश्चन छूट जाएंगे। तो आप लोग को कभी भी बड़ा वाला डायग्राम नहीं बनाना है, सिंगल लाइन डायग्राम बनाना है। उसमें आप लोग जब पूरा करेंगे तो आप लोग को साढ़े तीन नंबर आसानी से मिल जाएंगे, साढ़े तीन, तीन, साढ़े तीन, चार इससे मिल जाएंगे। और मान लीजिए पूरा बनाएंगे फिर भी आप लोगों को ये दोनों डायग्राम बनाएंगे और पूरा लिखेंगे तो आप लोग को चार, साढ़े चार, तो आप लोग को आधा एक नंबर में अपना टाइम नहीं गंवाना है। आप लोग को सिंगल लाइन डायग्राम बना के आना है और इसमें जो जो डिवाइस लगी उसको थोड़ा सा डिस्क्राइब कर देना। मान लीजिए सबसे पहले हम लोग इसको डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में यूज़ करते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में, और इसमें लाइटनिंग अरेस्टर लगे होते हैं, आइसोलेटर, फ्यूज़, ट्रांसफार्मर, और इसके बाद हम लोग इसे घर के लिए डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। ये हमारा सब स्टेशन होता है जो कि एक आउटडोर टाइप का सब स्टेशन होता है। तो इसके बाद इसके डिसएडवांटेज और एडवांटेज ये आप लोग का कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद बात आ जाती है बस बार की। थर्ड क्वेश्चन था हमारा, बस बार क्या है। दोस्तों एग्जाम में कभी भी यदि बस बार पूछे जाएंगे तो तीनों एक साथ पूछे जाएंगे, इनके टाइप्स में पूछे जाते हैं। बस बार क्या है, बस बार के प्रकार लिखिए। तो ये तीन टाइप के होते हैं, single bus bar, double bus bar और थर्ड आता है विभाजकी यानी कि सेक्शनलाइजेशन बार, बस बार, सॉरी बस बार। तो यहाँ पर आप लोग के जब ये डायग्राम बनाएंगे तो आप लोग के एक से डेढ़ पेज तो सिर्फ डायग्राम में चला जाएगा, आपको सिर्फ आधा पेज ही लिखना है। और उस आधा पेज में क्या लिखना है, बस बार का हेडिंग डालिएगा हिंदी इंग्लिश से। बस बार के जब आप लोग डेफिनेशन लिखेंगे तो लिखेंगे बस बार एक ऐसा कंडक्टर वायर होता है, ऐसा चालक तार होता है जिसकी सहायता से हम लोग सप्लाई लेते हैं। ये सबसे पहले आप लोग की जो सप्लाई आती है ट्रांसफार्मर में उतरती है। आप लोग को प्रोसेस बता दे रहे हैं, आप लोग लिखिएगा मत, समझ लीजिए सिर्फ। सबसे पहले जब भी ट्रांसमिशन लाइन आती है किसी भी सब स्टेशन में जब उतरती है तो सबसे पहले स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लगा के उसे उतारते हैं, फिर बस बार के माध्यम से अगले जो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर में ट्रांसफ़र करते हैं और वहाँ से आप लोगों का जो है आइसोलेटर और कई सारी डिवाइसें लगाकर फिर आप लोग का आगे भेजी जाती है। तो इसी प्रकार से आप लोग को बस बार की डेफिनेशन लिखना है कि बस बार एक ऐसा कंडक्टर वायर होता है जिसके माध्यम से हम सप्लाई लेते हैं। ये केवल और केवल सब स्टेशनों में प्रयोग करते हैं, ना कि ट्रांसमिशन लाइन या डिस्ट्रीब्यूशन लाइन। ये नहीं, आप लोग को सिर्फ स्टेशन लिखना है, power station, distribution station, sub station, grid sub station, इन सब स्टेशनों में आप लोग का बस बार का प्रयोग किया जाता है। ये कई सारे मटेरियल के बनाए जाते हैं। आप लोग का इसमें जो है कंडक्टिविटी बहुत ही हाई होती है। आप इनमें हम लोग एल्युमिनियम का, स्टील का और सिल्वर का, ये सब मटेरियल का प्रयोग करते हैं। तो ये आप लोग लिख सकते हैं। इसके अलावा आप लोग डायग्राम बना दिए दीजिएगा। सिंगल लाइन आप लोग यहाँ से देख सकते हैं, सिंगल लाइन है और ये आप लोग का डबल लाइन है। आप लोग यहाँ से, और सबसे पहले आप लोग को इनको बता देते हैं कि ये तीन तो क्यों बनाए गए हैं। सिंगल बस बार से हम लोग काम चला लेते तो क्या दिक्कत थी। मान लीजिए सिंगल बस बार यदि कहीं से भी ख़राब हो गया सिस्टम, तो सप्लाई को कंटिन्यूटी बनाए रखने के लिए, कंटिन्यू कंटिन्यू रखने के लिए हम लोगों ने डबल बस बार का यहाँ पर निर्माण किया, डबल बस बार का, ताकि सप्लाई जो हमारी कंटिन्यू बनी रहे, बरकरार रहे, किसी प्रकार से फेल ना हो। अब इसके बाद मान लीजिए डबल बस बार भी बन गया, तो फिर हम लोग का सेक्शनलाइजेशन बस बार क्यों बना, ताकि हम लोग के जो कमर्शियल पर्पज़ से यूज़ करते हैं, जैसे किसी भी इंडस्ट्री में सप्लाई भेजना है या फिर कहीं भी आप लोग का जैसे नहर के लिए बड़ा यानी डैम वगैरह बन रहा है तो वहाँ आप लोग का पानी की सप्लाई के लिए सप्लाई भेजना है, बिजली भेजना है, या फिर आप लोग का तहसील या फिर किसी भी कमर्शियल पर्पज़ के यूज़ के लिए हम लोग ने इसका निर्माण कर लिया, तो ये आप लोग लिख सकते हैं। इसके बाद डायग्राम बना दिया, आप लोग का कंफर्म हो जाएगा। नेक्स्ट देख सकते हैं जंपर वायर। जंपर वायर कभी-कभी जो आप लोगों का इसमें डिफरेंस पूछ लेता है कि जंपर वायर में क्या अंतर होता है, जंपर वायर और इसके अलावा जो है गार्ड वायर, इनमें अंतर पूछ लेगा तो आप लोग का पाँच नंबर देगा, और केवल और केवल जंपर वायर पूछता है तो आप लोग का तीन से तीन से चार नंबर का ही आप लोग का पूछता है। तो जंपर वायर क्या होता है, बहुत ही अच्छी डिवाइस होती है, ये हम लोग जो है ट्रांसमिशन लाइन में प्रयोग करते हैं। इसका जो रियल डायग्राम है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। ये ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में हम लोग प्रयोग करते हैं। क्यों प्रयोग करते हैं ये भी आप लोग को बता देते हैं। तो जहाँ कहीं भी आप लोगों ने देखा होगा कि ट्रांसमिशन लाइन को मोड़ा जाता है तो वहाँ पर हम लोग अधिकतर जंपर वायर यूज करते हैं। जंपर वायर इसलिए यूज़ करते हैं कि जो टावर होता है उसमें ज़्यादा जोर ना लगे और आपके साथ ही साथ इंसुलेटर भी बेकार ना हो, इसलिए हम लोग वहाँ से करंट को आसानी से प्रवाह करने के लिए, फ्लो करने के लिए हम लोग एक ऐसा वायर नीचे से लगा देते हैं जिससे हमारा ज़्यादा लोड जो है इंसुलेटर में ना पड़े और इसके अलावा टावर में भी उस पर ज़्यादा लोड ना पड़े और सीधे ही अपना इंसुलेटर से बिना होते हुए आप लोग नीचे से एक ऐसा वायर लगा दें जिससे सप्लाई कंटिन्यू बनी रहे। इसलिए हम लोग जंपर वायर का यूज़ करते हैं। इसी का नाम भी इसी पर पड़ गया है जंप करना, यानी कि जंपर वायर। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर जो डिफिनीशन दी गई है ये आप लोग डिफिनीशन नहीं लिखेंगे, आप लोग क्या लिखेंगे चलिए बताते हैं। जंपर वायर जो होता है एक कंडक्टर वायर होता है। ए, जंपर वायर एक ऐसा चालक तार होता है जिसकी रेजिस्टिविटी बहुत ही कम होती है और कंडक्टिविटी बहुत ही हाई होती है और ये हमेशा घुमावदार स्थान पर लगाए जाते हैं और इसके में हम लोग हमेशा जो है स्ट्रेन टाइप इंसुलेटर लगाए जाएंगे। ये आप लोग देख सकते हैं, ये स्ट्रेन टाइप है। यदि वर्टिकल में होते तो इन्हें हम लोग सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर बोलते। तो ये हमेशा स्ट्रेन इंसुलेटर के साथ लगाए जाते हैं घुमावदार स्थान पर। तो ये हमारा होता है जंपर वायर। अब इसी में हम लोग का गार्ड वायर भी पूछ लेता है। तो गार्ड वायर आप लोग को केवल और केवल डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में देखने को मिलेगा, जो कि किसी भी भीड़ भाड़ इलाके में गिरे ना, इसलिए हम लोग गार्ड वायर का यूज करते हैं। आप लोग को यहाँ पर इमेज के माध्यम से दिखा देंगे। तो ये यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। अब देख सकते हैं हम लोग लास्ट क्वेश्चन। लास्ट क्वेश्चन हम लोगों को क्या था, लाइटनिंग अरेस्टर। तो लाइटनिंग अरेस्टर का क्वेश्चन कभी भी अगर पूछा जाएगा तो हमेशा साथ में ही पूछते हैं सारे अरेस्टर। आप लोग को हेडिंग डालना है लाइटनिंग अरेस्टर, यानी कि प्रतिरोधक, निरोधक, तड़ित रोधक, ये सारे इसके नाम होते हैं हिंदी में। आप लोग हेडिंग डालिएगा। हेडिंग डालने के बाद लाइटनिंग अरेस्टर की थोड़ी सी डिफिनेशन लिखना है आप लोग को। इसके बाद इसके टाइप्स लिखना है।
लाइटनिंग अरेस्टर की डेफिनेशन आप लोग लिख सकते हैं कि यह डिवाइस जो होती है ये आकाशीय बिजली से रक्षा प्रदान करने हेतु लगाई जाती है। ये आप लोगों ने कई सारे देखा होगा कि टावर के ऊपर लगे मिल जाएंगे आप लोग को लाइटनिंग अरेस्टर। इसके अलावा आपने पुरानी मंदिर मस्जिद देखे होंगे तो उन पर त्रिशूल या फिर कुछ गुंबद में मेटल की चीज़ लगाई जाती थी ताकि उसमें अगर आकाशीय बिजली गिरे तो उसे खंडित ना करे, तोड़ ना दे, इसलिए वहाँ पर मेटल, हाई मेटल यानी हाई कंडक्टिविटी मटेरियल का यूज़ करते थे जिससे करंट जो है तुरंत ग्राउंड हो जाए। तो इसलिए हम लोग लाइटनिंग अरेस्टर का, उसी से हम लोग ने लाइटनिंग अरेस्टर का निर्माण किया। तो ये यहाँ पर लाइटनिंग अरेस्टर के आप लोग डिफिनीशन लिख सकते हैं। इसके बाद जो है आप लोग इसके टाइप्स यहाँ पर देख सकते हैं, पांच प्रकार के होते हैं। पांचों प्रकार का आप लोग को ऐसे लिखना है और बारी बारी से आप लोग को डायग्राम जो है यहाँ पर काफ़ी टफ बताया गया है। पांच ये आप लोग का तो सिंपल है, लेकिन अदर जो डायग्राम है काफ़ी टफ है। तो आप लोग नेट से कई सारे इनके निकाल लीजिएगा, जो आप लोग को ईजी लगे वो आप लोग बना लीजिएगा और इसमें आप लोग को लिख लीजिएगा अपने हिसाब से दो दो तीन तीन लाइन। आप लोग ये इस प्रकार से आप लोग का पूरा पाँच नंबर का हो जाएगा। तो दोस्तों कैसी लगी ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये pdf आप लोग को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और जो नेक्स्ट वीडियो आने वाली है यू डबल ई और ई डी डी सेकेंड पर, फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर, अब सारी वीडियो आप लोग को इस चैनल पर बहुत जल्दी जल्दी मिलती रहेंगी। और इसके अलावा जॉब की जो आप लोग को रिक्वायरमेंट है वो भी हम आप लोग के वैकेंसी रिलेटेड वीडियो भी बनाते रहते हैं, तो वो लोग भी आप लोग देखते रहिएगा। उसमें आप लोग को फ्रेशर और जो इस टाइम पॉलिटेक्निक कर रहे हैं उनकी भी निकलती रहती है, तो सभी लोग के लिए जॉब भी निकलती रहती है, तो वो भी आप लोग फॉर्म फिलअप करते रहिएगा। तो अब जो अगली वीडियो आप लोग को देखने को मिलेगी, जैसे यहाँ पर बुक की यहाँ पर इमेज हमने लगाई है, तो वहाँ पर आप लोग को हम अपने हैंड्स रिटर्न यहाँ जैसे आप लोग को बताया है डेफिनेशन किस प्रकार लिखना है, तो वो हम लोग हम खुद आप लोग को लिख के दिखाएंगे कि आप लोग इस प्रकार से लिखें, आप लोग को इतने नंबर मिल सकते हैं। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।